तो मैं ये नहीं कहूँगा कि जीरो से स्टार्ट करके 180 आउट ऑफ 180 ला सकते हो, वो भी फोर मंथ्स में नीट एग्जाम में Chemistry में, ये पॉसिबल नहीं है। लेकिन जीरो से स्टार्ट करके 150 160 मार्क्स जरूर ला सकते हो फोर मंथ्स प्रिपरेशन करके। कैसे? इस वीडियो में मैंने जो कुछ भी बताया अगर अप्लाई करते हो, स्टेप बाय स्टेप फॉलो करते हो, हर एक पॉइंट कवर किया है, कैसे करना है क्या करना है, बस एंड तक देखो। तो चलो वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं बात करता हूँ स्टडी स्टार्ट कैसे करना है, स्ट्रेटेजी या फिर पॉइंट्स क्या क्या ध्यान में रखना है। तो अभी आपके पास टोटल फोर मंथ्स से ज़्यादा है, लेकिन ये वीडियो अगर कुछ दिनों बाद देख रहे हो तो कम भी हो सकता है, फोर मंथ्स मान के चलता हूँ। तो आपको टारगेट रखना है हंड्रेड डेज के अंदर पूरा सिलेबस कंप्लीट करने की, ताकि बाकी वाला टाइम रिवीजन और मिस्टेक्स को सुधारने पे दे सको। टोटल चैप्टर्स है नाइनटीन के अराउंड। आपको पर वीक जो है वन एंड हाफ चैप्टर कंप्लीट करना जरूरी है। उसी के साथ आपको जो है हर एक वीक और मंथ में जो है आपको शॉर्ट एंड लॉन्ग दोनों टाइप के चैप्टर्स चूज करना है ताकि बैलेंस बना रहे। और उसी के साथ आपको जो है सारे चैप्टर्स का लिस्ट बना लेना है और वेटेज वाइज भी चैप्टर्स का लिस्ट बना लेना है, उसी के अकॉर्डिंग पढ़ना है। इसके लिए मैंने वीडियो बना रखा है किस चैप्टर में कितना वेटेज है, उस वीडियो को देख सकते हो। फर्स्ट प्रायोरिटी कॉन्सेप्ट चैप्टर्स को देना आगे बताता हूँ। साथ में आपको एनसीईआरटी किसी भी हाल में मिस नहीं करना है, खास करके इनऑर्गेनिक और ऑर्गेनिक के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इसके बाहर कोई भी क्वेश्चंस नहीं आने वाला। और साथ में आपको जो लास्ट फिफ्टीन ईयर्स का पीवाईक्यू रखना है और एक अच्छा सा क्वेश्चन बैंक रखना है जहाँ पे हर टाइप के क्वेश्चंस हो, ताकि आप अच्छे से प्रिपरेशन करो। उसी के साथ अगर मैं बात करूँ चैप्टर्स कहाँ से स्टार्ट करना है, क्या इंपॉर्टेंट चीज है, तो सबसे पहले फिजिकल Chemistry में आप मोल कॉन्सेप्ट से स्टार्ट कर सकते हो, जहां से आपका बेसिक्स अच्छे से क्लियर हो जाएगा। और आपको साथ ही साथ फॉर्मूला शीट भी बना लेना है, कहीं से जुगाड़ करना चाहो तो आप ये कर सकते हो, क्योंकि आपको रेगुलर रिवीजन भी करना है और फिजिकल Chemistry के लिए कॉन्सेप्ट बिल्डिंग बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, तो कॉन्सेप्ट बिल्डिंग पे फोकस करना, तभी अच्छे से क्वेश्चन सॉल्व कर पाओगे। उसी के साथ इनऑर्गेनिक की बात करो तो इनऑर्गेनिक के लिए आप केमिकल बॉन्डिंग से स्टार्ट कर सकते हो, जहां से आपका बेसिक्स क्लियर हो जाएगा। साथ ही साथ आपको इनऑर्गेनिक के लिए शॉर्ट नोट्स बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है रेगुलर रिवीजन के लिए, और पीरियोडिक टेबल भी रेगुलर रिवीजन के लिए बहुत ज्यादा जरूरी है, तभी तो आप अच्छे से याद रख पाओगे। इनऑर्गेनिक आप जरूर भूलते जाओगे, तो रेगुलर रिवीजन अच्छे से करते रहना है। और अगर मैं ऑर्गेनिक की बात करूँ तो जीओसी से स्टार्ट कर सकते हो, बेसिक्स क्लियर हो जाएगा और रिएक्शन चार्ट आपको बना लेना है, ये कहीं से हेल्प ले सकते हो तो ले लो। और माइंड मैपिंग अच्छे से करना है, क्योंकि यही आपको जो रिवीजन करने में फास्टेस्ट वे से हेल्प करेगा और टाइम भी बचाएगा आपका, अच्छे से क्लियर भी हो जाएगा। अगर मैं इंपॉर्टेंट यूनिट्स या फिर चैप्टर्स की बात करूं जो कि हाई वेटेज है, फर्स्ट प्रायोरिटी देना है, तो ये सारे चैप्टर्स को आपको फर्स्ट प्रायोरिटी देना है, क्योंकि इन सब चैप्टर्स को मिला के 140 प्लस मार्क्स तक आराम से आ सकते हैं, फिर बाकी चैप्टर्स कर सकते हो। उसके बाद अगर मैं स्टडी कैसे करना है, क्या इंपॉर्टेंट चीज है, लेक्चर कैसे देखना है, उसके बारे में बात करूँ तो सबसे पहले एनसीईआरटी तो आपको करना ही है। कब करना है आगे बताता हूँ। एनसीईआरटी आपको जो अच्छे से लाइन बाय लाइन रीडिंग मारना है, कोई पॉइंट इंपॉर्टेंट लगे तो आपको हाईलाइट करना है और उसी के साथ स्टिकी नोट्स का भी यूज करना है। उसी के साथ आपको जो है क्या करना है स्टडी के लिए, सबसे पहले तो आपको लेक्चर देखना है। लेक्चर आप one shot plus long lectures दोनों को कंबाइन करके देख सकते हो, इसके लिए मैंने वीडियो बना रखा है। जैसे ही आप लेक्चर देख रहे हो उसी के साथ आपको जो है नोट्स भी बनाना जरूरी है। नोट्स आप कहीं से हेल्प ले सकते हो, उससे इंस्पायर्ड होकर अपने अकॉर्डिंग नोट्स बना सकते हो। उसी के साथ जैसे ही आपने नोट्स बना लिया उसके बाद आप जो है एनसीईआरटी को रीडिंग मार सकते हो। एनसीईआरटी रीडिंग बहुत ज्यादा जरूरी है, तो आप लेक्चर और नोट्स करने के बाद एनसीईआरटी से रीडिंग मार सकते हो, या फिर उससे पहले आप क्वेश्चन प्रैक्टिस कर सकते हो, जो कि 100 से लेकर 150 क्वेश्चंस करना है। ऑल टाइप के क्वेश्चंस होना चाहिए, क्वालिटी क्वेश्चंस होना चाहिए, साथ ही साथ एनसीईआरटी के इंटेक्स्ट क्वेश्चन और बैक एक्सरसाइज भी कर सकते हो। तो जैसे ही आपने क्वेश्चन प्रैक्टिस कर लिया, क्वेश्चन प्रैक्टिस करते वक्त आप बहुत सारे मिस्टेक करोगे, क्वेश्चन करेक्टली सॉल्व नहीं कर पाओगे। तो एनालिसिस भी करना है कि क्यों गलती हुआ, क्यों सॉल्व नहीं कर पाए, कहाँ गलती हुई, वो सब कुछ समझना है और सॉल्यूशन भी देख के अच्छे से समझना है। फिर जो है आप चाहो तो एनसीईआरटी रीडिंग मार सकते हो। अगर आप यहाँ पे एनसीईआरटी रीडिंग नहीं मारते हो, यहाँ पे आप रिवीजन करते वक्त एनसीईआरटी रीडिंग मारोगे, साथ ही साथ चाहो तो नोट्स के थ्रू भी आप रिवीजन कर सकते हो। इसके बाद जो है आप पीवाईक्यूज करोगे। पीवाईक्यूज तो इंपॉर्टेंट है, बट पीवाईक्यूज से समझना है किस टाइप के क्वेश्चंस पहले आ चुके हैं, आपका लेवल अभी क्या है, आपको किस तरह से प्रिपरेशन करना जरूरी है, कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ कि नहीं, ये चीज़ ध्यान में रखना है। इसी के साथ कोई भी मिस्टेक कर रहे हो, सिली मिस्टेक्स वगैरह कर रहे हो, तो उन सबको अवॉइड करना है, सुधारना है। मिस्टेक नोटबुक में आपको लिख लेना है कि ये ये मिस्टेक मैंने नॉर्मल सा मिस्टेक किया है, तो ये सब मिस्टेक मुझे बार बार नहीं करना है। साथ ही साथ आपको जो है रिवीजन तो करना ही होगा डेली बेसिस पे, वीकली बेसिस पे भी आपको रिवीजन करना है। पूरे वीक में जो भी पढ़े उसको रिवाइज करना जरूरी है, जो कि आप एनसीईआरटी और नोट्स के थ्रू कर सकते हो और टेस्ट के थ्रू भी रिवाइज कर सकते हो। कैसे? जब भी कोई क्वेश्चन सॉल्व नहीं कर पा रहे हो टेस्ट में, तो उस क्वेश्चन से रिलेटेड टॉपिक को दोबारा से रिवाइज करोगे तो ये टॉपिक वाइज रिवीजन हो जाएगा। टेस्ट को एनालिसिस कैसे करना है, टेस्ट अगर देते हो तो इसके लिए मैंने वीडियो बना रखा है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, सही से एनालिसिस करना है तभी तो मार्क्स इंप्रूव होगा। इसी के साथ आपको जो है शॉर्ट नोट्स के थ्रू डेली रिवीजन करना है, इंपॉर्टेंट है, रिवीजन तो करना ही होगा, खास करके इनऑर्गेनिक के लिए तो शॉर्ट नोट्स बनाना भी जरूरी है। उसी के साथ आपको जो रेगुलर सेल्फ असेसमेंट करना है कि आपका इंप्रूव हो रहा है कि नहीं, कहाँ कहाँ आप गलती कर रहे हो, कहाँ वीक पॉइंट्स हैं, उन सब वीक पॉइंट्स को सुधारना है। उसी के साथ आपको जो Mock Test तो देना ही है, साथ ही साथ आपको जो टाइम मैनेजमेंट भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, हर रोज़ खुद को स्पीड अप करने की कोशिश करना है। उसी के साथ आपको जो है टोटल 4 टू 5 के क्वेश्चंस प्रैक्टिस करना ही होगा अगर अच्छे से प्रिपेयर्ड रहना चाहते हो Neet एग्जाम के लिए, तभी तो आप 150 या फिर 160 मार्क्स ला सकते हो Chemistry में। और ध्यान रहे, जो भी मैंने बताया ये इजी नहीं है, मेहनत करना होगा, बिना मेहनत के कुछ नहीं होने वाला है। अगर स्टेप बाय स्टेप करते हो, हो सकता है शुरू में दिक्कत हो, बट अगर एक बार स्पीड पकड़ ली आराम से होगा। फर्स्ट 15 डेज बेसिक्स क्लियर करो, फिर ग्रोथ पे ध्यान दो। सेम वीडियो मैंने फिजिक्स एंड Biology के लिए बना रखा है, स्ट्रेटेजी के लिए इस वीडियो को देख सकते हो। तो बस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। Thank you.